Hello friends, welcome to my channel All in One अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सबस्क्राइब ने किया तो सबस्क्राइब बटन क्लिक करके इस चैनल को सबस्क्राइब कीजिए इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इंडियन आर्मी की जो लेटेस्ट रिक्रूट्मेंट है सोल्जर्स के लिए उसकी सारी इंफॉर्मेशन में आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूँ 2018 में देखिए सोल्जर की रिक्वाइर्मेंट है उसकी जो मिनिमम एजुकेशनल कॉलिफिकेशन एथ, टेंथ, ट्वेल्थ, डिप्लोम और बीएस्सी जॉब लोकेशन कहां पर है, राजकोर्ट, भावनगर, गीर और ये जो जॉब पोस्ट है, डिफरेंट डिफरेंट विकेंसिस के लिए इसलिए आप देख सकते हैं, कि जो कॉलिफिकेशन है, वह आठवी पास, दस्वी पास, बार्वी पास, डिप्लोमा और बीएस्सी इसकी जो लास्ट डेट है, वो है 10-4-2018, मतलब आपको एपरिल से पहले पहले इसको भर देना है अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कॉलिफिकेशन डिटेल्स, जो सोल्जर जीडी में है, उनके लिए जो है, एससी पास और 45 परसेंट उनका होना चाहिए 50 kg उनका वेट, 168 cm हाइट, उसी तरह से अगर सोल्जर जो टेकनिशन के लिए अपलाई करना चाहती है, उनके लिए 10 प्लस 2, इंटरमेडियेट में, और फिजिक्स केमेस्ट्री मैट सुना चाहिए उसके बाद से, सोल्जर टेकनिकल, फिर उसके लिए भी सेम वही फिजिक्स केमेस्ट्री मैट, 50 kg वेट कम से कम होना चाहिए यह आप देख सकते हैं पूरी इसकी विकेंसी के बारे में, और जो जो दूसरा इसका है वो है डॉक्यमेंट, उसमें आपको क्या है, जो भी रेलिमेंट, जिस पर्टिक्लर पोस्ट के लिए आप अपलाई कर रहे हैं, उसके लिए आपको, अगर आप सिंपल सोल्जर के लि हैं दिपलोमा, उसके पास आपको स्कूल लिविंग सेटिफिकेट, एथ पास मार्क्षीट, उसके बास से अगर कोई हायर एजुकेशन उसके बाद से आपने किया है तो, रेजिदेंशल प्रूफ सेटिफिकेट, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन के लिए उलता, आपको रेजिदेंशल प्रूफ भी चाहिए होगा, जो कि सरपंच से, सरपंच के थूँ जो है, उसको अथराईज होना चाहिए, करेक्टर सेटिफिकेट चाहिए, कास सेटिफिकेट और NCC सेटिफिकेट, तो ये सारी इंफॉर्मेशन है, जो कि आपको आर्मी के लिए लि प्रेस में जो निकाला गया था वो ये है, ये आप देख सकते है, सोलजर जनरल ड्यूटी के लिए है, सोलजर ट्रेट्समेन के लिए है, सोलजर ट्रेट्समेन उसमें आटमी पास, इसमें दसमी पास, इसमें सोलजर कलर के लिए है, और आप देख सकते हैं, इसमें आप दे और उसके बाद से यह देख सकते हैं आप इसमें कैटेगरीज कैटेगरीज में आपको सारा कुछ बताएंगे सोल्जर जीडी में देखिए ससी पास 45 प्रशंट चाहिए हाइट 168 cm मिनिमम है इसके उपर मिनिमम着 और मिनिमम चेस्ट यह anciоп psychological आइज गरूप सेयम है आप यह देख सकते हैं इनका जो है इसमें जो निकाला गया था जो ओफिशिल डॉफिशिल रिलीज है वो यह है फिर सोल्जर टेक्निशन फिर साड़े सतरह से तैज साल तक शुड़ाइब सेक्यूड फॉर्टी परसन इनका फिशिक सेमेस्ट्री मैट्स 167 सेंटीमेटर हाइट 50 केजी और यह चेस्ट अनेक्स्पेंडिट यह सारा का सारा जो आपको जो है एजुकेशनल डिटेल्स के बारे में उसके बाद से जो इसका फिजिकल फिटनेस टेस्ट होता है वो देख लीजी आप 1.6 किलोमेटर रन करना होता है सारी के लिए पांच मिनट 30 सेकंड में उसके बाद से पांच मिनट 31 सेकंड से लेके गुरूप 2 में 48 मार्क्स का यह 60 मार्क्स पुल अप्स 10 अचिक है उसके बाद से देखिए आफ शुट कॉलिफाइए इस यह सिफ कॉलिफाइं के लिए 9 फ आपका फिजिकल एफिशिंसी का टेस्ट है आपको मैंने डॉक्यमेंटेशन के बारे हम सारा कुछ बता दिया कि डॉक्यमेंट क्या क्या चाहिए होंगे अलग-अलग कैटिकरी के लिए एक बार आप फिर से इसको देख सकते हैं कौन-कौन सी डॉक्यमेंट आपको लगाने दिये जिससे कि आप लेटेस्ट जॉब अप्टेट्स के बारे में जानकारी आपको मिलते रहें थैंक यू